हेलो एवरीवन, मैं रॉबिन आप सभी को वेलकम करता हूं हमारे इस प्लेटफॉर्म पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ, जहां पर बात करी जाएगी किसकी, CET की। देखिए CET क्या है और आज जो आपका डिसीजन आया है जिसमें कैबिनेट ने एनओडी दे दिया है, जिसमें कि एक national recruitment agency सेटअप करी जाएगी जो कि आपका कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट लेगी। अब क्या है ये कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, एक्चुअली में किस वजह से ये आपका लास्ट बजट में इसको यूज़ किया गया था, क्या इसके बारे में प्रावधान दिए गए थे और आज जब इसको एनओडी मिल गया है तो इसके क्या रिपरकशंस आपके लिए होने वाले हैं, ये सभी रिलेटेड जानकारी मैं आपको कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में आपको कम्प्लीटली दे पाऊँ कि CET क्या है, किस वजह से इसको लाया गया है और क्या-क्या चीज़ें आपको यहाँ पर फ़र्क देखने के लिए मिलेंगे। तो बेसिकली इस वीडियो का पर्पज़ यही होगा कि जैसे कि अभी आज ये न्यूज़ आई है तो बहुत ज़्यादा हाइप बन जाएगा कि यार सभी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस को क्या कंबाइन करके एक सिंगल एग्जामिनेशन को सेटअप किया जा रहा है। तो यहाँ पर इन सभी डाउट्स को मैं आपको यहाँ पर लेते हुए बताने की कोशिश करूँगा, जो भी आपके रिलेटेड डाउट यहाँ पर बन सकते हैं। देखिए 2020 से रिलेटेड आपके जो भी एग्जाम्स चल रहे हैं, जैसे कि मैं आपका एसएससी या फिर आईबीपीएस या फिर आरबी, आरआरबी के जितने भी रिलेटेड एग्जाम नोटिफिकेशंस आपके निकल चुके हैं, ये उन पर लागू नहीं होने वाला है, पहली चीज़ ये है। और अगर लागू होगा तो ये आपका 2021 के बाद, यानी कि 2021 से जो भी आपके एग्जामिनेशन आएंगे पिक्चर के अंदर, उन सभी में ये चीज़ें लागू होंगी। अब किस किस में लागू होंगी ये हम चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपको पता है कि आपके अलग-अलग एग्जामिनेशन के लिए अलग-अलग रिक्रूटमेंट बोर्ड्स हैं। जैसे कि आरआरबी आपका क्या है, रेलवे में निकलने वाली भर्तियों के लिए भर्ती करने वाला एक रिक्रूटमेंट बोर्ड है। ऐसे ही आईबीपीएस आपका एक रिक्रूटमेंट बोर्ड है जो कि बैंकिंग से रिलेटेड आपकी भर्तियां निकालता है। और इसी के साथ साथ है आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जिसमें कि आपका कर्मचारी चयन आयोग की काफ़ी सारी भर्तियां अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में निकलती रहती हैं। तो देखिए अगर मैं यहाँ से आपको इस चीज़ को लेकर रिलेटेड बातें करूँ कि एक्चुअली में ये CET है क्या और इसका क्या फ़र्क पड़ेगा आपके आने वाले टाइम पर और क्या आपकी तैयारी में इसका कुछ फ़र्क पड़ने वाला है या नहीं, ये मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करूँगा। तो देखिए 2018 में एक्चुअली में क्या होता है, ये टर्म निकल कर आता है CET और एकदम से मार्केट में बहुत तेज़ you know अजीब सी हलचल शुरू हो जाती है कि अरे यार ये क्या है, what is common eligibility test, क्या इसका फ़र्क पड़ने वाला है। तो ब-, काफ़ी लोगों का इस चीज़ से रिलेटेड उनको जानकारी नहीं थी, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन वहाँ पर क्रिएट होने लगा और वो क्या करने लगे, वो ये डिसाइड करने लगे या ऐसा you know परसेप्शन बनाने लगे कि अभी क्या है, जितने भी एग्ज़ाम आपके मार्केट में होते हैं उन सभी को कंबाइन करके एक कॉमन एक ऐसी एजेंसी बना दी जाएगी जो कि इन सभी एग्जाम्स को क्या कराएगी, कंडक्ट कराएगी। लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं है, कुछ छोटी मोटी चीज़ें रिलेटेबल हैं, बट ऐसा एक्चुअली में सारी चीज़ें नहीं हैं इस चीज़ से रिलेटेड। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको जो सबसे पहली चीज़ बताऊंगा कि आपका ये CET किस चीज़ से रिलेट करता है। देखिए CET को पहले तो मैं आपको बोल सकता हूँ कि ये आपका कॉमन एलिजिबिलिटी टैक्स है, टेस्ट है, जिसके अंदर आपका क्या होगा, रेलवे बोर्ड जो कि रिक्रूटमेंट करता है रेलवे वाली भर्तियों के लिए, उसके बाद IBPS जो कि बैंकिंग के लिए आपका भर्तियां करता है, देन उसके बाद आपका एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो कि एसएससी से रिलेटेड जितने भी आपके डिपार्टमेंट होते हैं उनके अंदर जो नॉन गैजेटेड पोस्ट होती हैं, जो आपकी नॉन गैजेटेड पोस्ट होती हैं, उन सभी के लिए अब एक टीयर वन का टीयर वन का कॉमन टेस्ट आपसे लेगा। अब देखिए इसके अंदर भी और आप बोलेंगे कि यार यहाँ पर अलग आपका पैटर्न आता था, यहाँ पर आपका अलग पैटर्न आता था, एसएससी का प्रीलिम्स आपका अलग पैटर्न पे हुआ करता था। तो अगर आप ये वाली चीज़ पिक्चर में लाते हैं CET, तो इससे रिलेटेड तो काफ़ी सारे डाउट्स बच्चों के अंदर क्रिएट होंगे कि यार हम तो एसएससी की तैयारी कर रहे थे, एसएससी के प्रीलिम्स के पेपर पे हम तैयारी कर रहे थे। कुछ बोलेंगे यार हम तो बैंकिंग के पैटर्न पे तैयारी कर रहे थे, और कुछ बोलेंगे यार हम तो अपना आरआरबी के पैटर्न पे तैयारी कर रहे थे। तो ये सभी चीज़ों को, डाउट को आपके अंदर से दूर करने के लिए मैं आपके साथ यहाँ पर आपके साथ जुड़ा हूँ। तो पहली चीज़ तो आपको एक क्लियर हो गई कि जो आपकी नॉन गैजेटेड पोस्ट है उन सभी से रिलेटेड जो भी आपके एग्जाम होंगे उनके लिए आपका ये क्या हो जाएगा, CET करके कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन टेस्ट कराया जाएगा, जो कि किससे रिलेट करेगा, सिर्फ आपका प्रिलिमिनरी जो आपका टीयर वन आपका एग्जाम कहलाता है ना, उस टीयर वन एग्जाम से आपका ये एग्जाम रिलेट करेगा। जैसे कि आपने सुना होगा JET और NET जो एग्जाम कराते हैं ना, उसी तरीके से ये एग्जाम भी आपका काम करेगा। अब देखिए आप बोलेंगे कि यार क्या फालतू का ड्रामा है, इसका क्यों करने की ज़रूरत है। देखिए हर रिक्रूटमेंट बोर्ड अपने अंदर निकलने वाली भर्तियों के लिए पता नहीं मल्टीपल ऑफ जो उनके अंदर नोटिफिकेशंस आते हैं, हर भर्ती के लिए मल्टीपल ऑफ नोटिफिकेशंस आते हैं। आपने देखा होगा लगभग 20 से ज़्यादा रिक्रूटमेंट एजेंसी है मार्केट के अंदर। कुल अपना IBPS के अंदर भी कितने सारे नोटिफिकेशंस आता है। आप एसएससी के रिलेटेड ही देख लेंगे तो 8 से 9 कैटेगरी तो इनके अंदर ही आ जाती हैं। अब इन सभी चीज़ों के लिए आपके लिए क्या कराना पड़ता है, सभी जो डिपार्टमेंट होते हैं सबको अलग अलग टीयर वन आपका एग्जाम लेना पड़ता है। ये भी आपका प्रीलिम्स अलग लेते हैं, ये भी अपना प्रीलिम्स अलग लेते हैं, और फिर उसके बाद इनका चला रहता है। हर किसी के लिए आपको अलग अलग फॉर्म्स भरने पड़ते हैं। अलग अलग फॉर्म्स भरने के साथ साथ आपको क्या करना होता है, उनके अलग पैटर्न पर आपको तैयारी करनी होती है। अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आप एसएससी से दूर हो जाते हैं, आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप बैंकिंग से दूर हो जाते हैं। तो ये सभी चीज़ों को एटलीस्ट टीयर वन तक, एटलीस्ट टीयर वन तक आपके लिए चीज़ें कॉमन रहें कि आप रेलवे के अंदर भी अपना जो योगदान है पढ़ाई का वो दे पाएँ, आप बैंकिंग के अंदर भी अपना योगदान दे पाएँ और आप एसएससी के अंदर भी अपना योगदान दे पाएँ।
ठीक है, तो इन सभी चीज़ों को रिलेटेड ये जो गवर्नमेंट ने लास्ट बजट में अपना प्रपोजल रखा था कि भाई ऐसे सही नहीं है, इतना पैसा हम बच्चों से लेते हैं और उसके बाद अलग-अलग एग्ज़ाम के लिए हम अलग-अलग जगहों पर सेंटर रखते हैं, बच्चे इतना दूर-दूर जाते हैं। तो इन सभी चीज़ों को एड्रेस किया गया है आपका इस एग्ज़ाम में, जो कि आपका कहला रहा है क्या, common entrance test. अब CET में एक्चुअली में आज ये इसलिए ज़्यादा चर्चा में है क्योंकि गवर्नमेंट ने अब बोल दिया है कि भाई ठीक है, आप 2021 से होने वाले सभी एग्जामिनेशंस के लिए इस जो एजेंसी है इसको बोल दीजिए कि ये इस पर आपका पैटर्न तैयार करें। अब आप बोलेंगे कि यार मैं अगर एस के लिए आपका बैंकिंग के लिए तैयारी कर रहा था या फिर मैं रेलवे के लिए तैयारी कर रहा था या फिर मैं एसएससी के लिए तैयारी कर रहा था, तो अब मैं क्या करूँगा, क्योंकि मैं तो इसके प्रीलिम बेस्ड पर तैयारी कर रहा था। देखिए वो जो पैटर्न है, वो जो सिलेबस पैटर्न है, वो आपको बहुत जल्द बहुत ही क्लियर वे में पता चल जाएगा। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यही माना जा रहा है कि जो एसएससी का आपका टीयर वन वाला पैटर्न है उसी को ये लोग फॉलो करेंगे अपने इस common entrance test से। अब देखिए आप बोलेंगे कि यार ये किस तरीके से होगा, क्या इसका प्रोसीजर होगा, साल में कितनी बार होगा। तो देखिए साल में आपका ये दो बार एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। अब इस एग्ज़ाम में आपका जो भी स्कोर कार्ड रहता है, यानी कि मान लीजिए कि 2021 में आपने पहले वाला जो पार्ट था, पहला वाला जो नोटिफिकेशन था, उसके common entrance test में आपने स्कोर किया कितना, 125। अब ये जो आपका 125 स्कोर है आउट ऑफ 200, ये आपका वैलिड रहेगा, ये आपका वैलिड रहेगा थ्री इयर्स तक, तीन साल तक आपका स्कोर वैलिड रहेगा। यानी कि इसके बाद जो भी आपका नेक्स्ट CET एग्जामिनेशन आएंगे, या फिर जैसे कि आपका टीयर वन का स्कोर आपने क्लियर कर लिया, आपका 127 मार्क्स आ गया, जो भी एजेंसी यानी कि इसके बाद जो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड या फिर IBPS या फिर एसएससी जो भी अपना दायरा तय करेगा, किसके लिए, अपने अगले लेवल वाले एग्जामिनेशंस के लिए, जिसे हम टीयर टू या फिर मेंस का पड़ाव बोल देते हैं। तो जो लोग उस कट ऑफ के भीतर आ जाएंगे तो वो अपना वो साल का अप टू थ्री इयर्स अपना वैलिड स्कोर दिखाकर टीयर टू एग्जाम में एंट्री करवा पाएंगे। देखिए अगर आपको यहाँ पर कोई भी डाउट आता है ना, तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर जाकर मुझे मैसेज कर दीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। अब एक्चुअली में ये जो किया है एक्चुअली में बहुत ही you know outstanding फैसला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो सरकार के पैसे थे वो ज़्यादा मार्केट में लगते थे। ये बैंकिंग का, ये आपका जो रेलवे का बोर्ड है ये अलग नोटिफिकेशन निकाल रहा है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स के, बैंकिंग अलग निकाल रहा है। अब जब तीनों एजेंसी मिलकर कॉमन टीयर वन टेस्ट निकाल कर एक रेगुलर अपना क्या निकाल देंगे कि भाई सब वो स्कोर कार्ड बाहर कर देंगे कि भाई जिस भी स्कोर ने, यानी कि मान लीजिए अगर आप ए हैं, आपने स्कोर किया है कितना, एक्स स्कोर, उस एक्स स्कोर को आप तीन साल तक चला लीजिए। अब सपोज कीजिए एसएससी का जो common entrance test है उसमें टीयर टू के लिए इन्होंने बोल दिया कि भाई हमें 110 कट ऑफ यानी 110 स्कोर जिसने CET के अंदर किया है वो आप टीयर टू देने आ जाइए। तो बस ये अपना स्कोर कार्ड लाएंगे, इनको दिखाएंगे कि सर हमारा तो 150 स्कोर है, तो बस आपका ये टीयर टू के लिए अप्लाई करने के लिए बैठ जाएंगे। तो एटलीस्ट जो आपका टीयर वन वाला प्रोसीजर है, इतना सारा जो आपका अलग अलग जगहों पर जाने के लिए प्रॉब्लम होती थी, काफ़ी जगह पर सेंटर्स नहीं होते थे, और अब ये भी कहने के लिए आ रहा है कि हर डिस्ट्रिक्ट में आपका CET exam के लिए एक सेंटर होगा।
तो ये भी एक बहुत अच्छी चीज़ है, वरना गांव कस्बे के लोगों को बहुत बहुत दूर दूर जाना पड़ता था इस एग्ज़ाम को देने के लिए। अब एक और चीज़ है कि 2020 में जो भी आपका एग्ज़ाम होगा वो आपका इस CET के अंदर नहीं आएगा, पहली चीज़ ये आपका नहीं आएगा, लेकिन 2021 से आपका ये CET लागू हो जाएगा और आज सरकार ने इसको एनओडी दे दिया है। आपका जो भी और डाउट होता है आप मुझे मेरे Instagram पर डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पर मैसेज कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आपके डाउट क्लियर करूँगा। सो ये था, कोई ऐसा बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, अपनी आपको वैसे ही तैयारी करनी है जैसे आप करते हैं, बट एक बार आपका इनका जो पैटर्न है वो क्लियर हो जाएगा तो आपके लिए और आसानी होगी। उस पैटर्न पर बेस्ड भी अगर कोई न्यूज़ और कोई जानकारी होती है तो मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगा। वीडियो अगर पसंद आई है, एफर्ट अगर आपको पसंद आए हैं तो please do like it. Video को अपने दोस्तों के साथ और जिनको लोगों को ज़्यादा आइडिया नहीं है उनके साथ ज़रूर शेयर करें, इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचाएँ। मैं फिर और इन्फॉर्मेशन वीडियो आपके लिए कोई दूसरी रिलेटेड टॉपिक से लेकर आऊँगा। अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.